तो चलिए फ्रेंड्स, आज बनाएँगे ढाबे वाली दाल तड़का। तो देखिए, आपको देखते ही मुँह में पानी आ रहा होगा और खाएँगे तो बहुत मज़ा ही आ जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो इसके लिए क्या किया मैंने, आधा कप अरहर की दाल, आधा कटोरी अरहर की दाल ले ली है और इसको मैंने एक बाउल में डाल लिया है। और अब इसको भिगो देंगे पानी डाल के। तो इसको भिगो के पंद्रह मिनट के लिए हम लोग रख देंगे। कम से कम पंद्रह मिनट तो रखना ही है और आधा घंटा तक भी आप लोग रख सकते हैं। तो चलिए इसको भिगो दिया और इसको फिर अच्छे से वॉश कर लेंगे। तो ये मैंने दाल को वॉश करके अच्छे से तैयार कर लिया, बिल्कुल पानी इसका साफ़ हो गया है, कोई भी इम्प्योरिटी इसके अंदर नहीं है। तो अब चलिए इसको बनाते हैं, कैसे बनाते हैं। देखिए मैंने कुकर को एक जो है गैस पे रख दिया और ऑयल गर्म होने पर मैंने इसमें आधा चम्मच जीरा, थोड़ी सी हींग डाली है, दो तेज पत्ते डाले हैं और एक हरी मिर्च को मैंने चॉप करके डाल दिया है। आप चाहें तो हरी मिर्च ज़्यादा भी डाल सकते हैं, मैंने एक हरी मिर्च को दो टुकड़ों में करके डाल दिया है। तो अब इसको जीरे वगैरह को क्रैकल होने देंगे और इसके बाद हम इसमें प्याज, लहसुन, अदरक, टमाटर वगैरह डालेंगे। तो देखिए ये हमारा सब क्रैकल हो गया। तो अब मैंने इसमें क्या किया, अदरक डाल दिया है, लहसुन डाल दिया है और कड़ी पत्ता डाला है इसके अंदर थोड़ा सा, और प्याज मैंने डेढ़ प्याज चॉप करके डाला है। तो जितना मैंने प्याज लिया है उतना ही मैंने टमाटर लिया है। तो डेढ़ टमाटर भी मैंने महीन महीन चॉप करके इसमें डाला है। तो प्याज टमाटर की कटिंग जो है मैंने बहुत पतली पतली करी है, बड़े बड़े पीसेस बिल्कुल भी नहीं डालिएगा। तो अब इसको अच्छे से भूनेंगे जब तक कि जो है ये अच्छे से ऑयल ना रिलीज़ कर दे। और इसमें मैंने कुछ सूखे मसाले भी डालेंगे भी आगे। तो ये देखिए हमारा भुन गया है पूरा प्याज टमाटर वगैरह। तो अब इसमें हम लोग कुछ सूखे मसाले डालेंगे। तो सूखे मसाले में मैंने इसमें डाला है एक चम्मच धनिया पाउडर, वो छोटा वाला जो मसालदानी में चम्मच होता है ना, और नहीं आधा चम्मच हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, और बस यही मसाले डालेंगे। और इसके बाद इसके अंदर हम लोग थोड़ा सा मैंने गरम मसाला डाल दिया है इसमें। और अब जो है इसको अच्छे से भूनेंगे, थोड़ा सा मतलब गर्म होता है ना ये सारा मिक्सचर, तो इसी मसाले जो है अपने आप भुन जाएंगे। और अब इसमें हम अपनी सारी वॉश की हुई दाल डाल देंगे। तो देखिए मैं इसमें दाल डाल रही हूँ, मैंने दाल को धो के पानी से निकाल के अच्छे से रख लिया था। अब ये दाल इसके अंदर डाल देंगे और फिर से अच्छा सा इसको मिक्स देंगे और थोड़ा नमक डाल देंगे इसके अंदर, क्योंकि नमक मैंने अभी तक नहीं डाला था। तो पानी डालेंगे और फिर हम इसमें नमक डाल देंगे। और पानी मैंने क्या किया, आधी कटोरी दाल में मैंने तीन कटोरी पानी डाला है। तो ये बिल्कुल परफेक्ट रेशियो है। तो इसमें आपकी दाल में बाद में आपको पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बिल्कुल बढ़िया दाल बनकर आपकी रेडी होगी। और नमक डाल दिए देखिए मैंने, अब इसको अच्छे से मिला देंगे और इसमें कुकर का ढक्कन लगा देंगे। तो कुकर का ढक्कन मैंने लगा दिया है। और इसके पहले क्या किया था कि मैंने इसके अंदर जो है एक कटोरी डाल दी थी। कोई भी आप छोटी सी कटोरी या चम्मच आप डाल देंगे ना तो पानी जो है कुकर से बिल्कुल बाहर नहीं आएगा, तो आपका प्लेटफॉर्म वगैरह ख़राब नहीं होगा। तो अब देखिए दाल जो है ठंडी हो गई है, मैंने इसमें छः सीटी लगाई थी, कुकर हमारा ठंडा हो गया है। तो अब वो कटोरी मैंने इसमें से निकाल ली है। तो देखिए दाल हमारी बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार होकर रेडी हो गई है देखिए, और बहुत ही टेम्पटिंग है। देखिए खाने में बहुत ही अच्छी लगेगी। आप इसको ज़ीरा राइस के साथ, रोटी के साथ, चपाती के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हैं। इवन आप इसको पराठे के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगती है।
तो अब क्या करेंगे, हम इसको हरा धनिया डाल देंगे थोड़ा सा इसके अंदर। तो हरे धनिया से भी इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा बढ़ जाएगा। कोई भी गेस्ट आए ना तो इस तरीके से आप दाल बनकर, बनाकर खिलाएँगे तो बहुत ही मज़ा आ जाएगा उनको, क्योंकि सब लोग इस तरह से दाल नहीं बनाते हैं। ज़्यादातर लोग ना बाद में जो है प्याज, लहसुन, अदरक का तड़का बाद में लगाते हैं। तो मैंने इसमें स्टार्टिंग में ही लगा दिया था तो इस दाल का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। तो ये देखिए, अब इसमें इसे हरा धनिया डाल दिया है, सबको मिक्स कर देंगे। तो अब क्या करेंगे, अब हम लोग इसकी प्लेटिंग कर लेंगे। बहुत ही शानदार दाल बनकर ये रेडी होती है, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल, ढाबा स्टाइल जैसे आप लोग वहाँ जाके खाते हैं ना, बिल्कुल वैसी ही। तो देखिए ये दाल हमारी बनकर बिल्कुल रेडी है। कैसी लगी वीडियो फ्रेंड्स? अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए और मुझे बताइए मैं आपके लिए कौन सी रेसिपीज़ लेके आऊँ। मैं मिलूँगी आपसे अगले वीडियो में। Until then bye bye, see you.
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.